जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा Navy bharti 2024 की। Indian Navy ने बहुत ही बम्पर भर्ती निकाली है और ऐसे कैंडिडेट जो सिंपली ट्वेल्थ पास हैं या ट्वेल्थ जिन्होंने इसी साल 2024 में पास किया है, इनका रिजल्ट अभी नहीं आया, वे अभ्यर्थी भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। अच्छी खासी सैलरी पैकेज इसमें देखने को मिलेगी आपको और सफ़ेद वर्दी जब सजती है तो मनोबल अपने आप बढ़ जाता है। ठीक है, तो जानते हैं क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, आपका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, सिलेक्शन का क्या प्रोसेस रहेगा, लास्ट डेट क्या रहेगी, संपूर्ण जानकारी इसी वीडियो में आपको मिलेगी। बस आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लीजिए, जिससे मुझे भी ये पता चलेगा कि आप मेरी वीडियोस को लाइक कर रहे हैं और अपना प्यार और सपोर्ट मुझे दे रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं vacancy के बारे में। सबसे पहले अगर हम यहाँ बात करेंगे नेम ऑफ पोस्ट की, तो ये पोस्ट है अग्निवीर एसएसआर की। ठीक है, क्वालिफिकेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो सिंपली आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए या फिर आपने इंजीनियरिंग में कोई डिप्लोमा कर रखा है ट्वेल्थ लेवल का, वो भी चलेगा, बशर्ते कि आपके इंटर और डिप्लोमा दोनों में 50% मार्क्स होने चाहिए। मतलब कि 50% नंबरों से अगर आपने पास कर लिया है तो आपका सिलेक्शन इसमें हो सकता है। वे बच्चे भी एलिजिबल हैं जो अभी ट्वेल्थ अपेयरिंग में है, मतलब कि ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दे दिया, रिजल्ट अभी नहीं आया है, या ट्वेल्थ कर रहे हैं, वो भी इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। ठीक, एज लिमिट की अगर हम बात करते हैं तो 1 नवंबर 2023 से 30 अप्रैल 2024 के बीच जो बच्चे आते हैं उन सभी का सिलेक्शन Indian Navy में हो सकता है। 1 नवंबर का मतलब अगर आपका जन्म 1 नवंबर को भी होता है, इन इन दोनों डेट्स को भी इंक्लूड कर लिया जाता है। अगर 1 नवंबर से 30 नवंबर के बीच आप आते हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। फ़ी की अगर हम बात करेंगे तो छः सौ उनचास रुपया सभी कैंडिडेट्स को पे करना होगा, फिर वो चाहे एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो या फीमेल हो, किसी भी कैटेगरी का बच्चा हो, चार सौ उनचास रुपये आपको फीस पे करना है एसएसआर के लिए। ठीक, सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका यहाँ होने वाला है वो फर्स्ट स्टेज में आपका होगा सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका। इसके बाद आपका पीएफटी यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट, फिर इसके बाद आपका डीवी डॉक्यूमेंट्स वेरी, इसी दिन आपका डीवी और फिट आ, आ, ये आपका फिटनेस टेस्ट और डीवी एक ही दिन हो जाएगा। फिर आपका होगा मेडिकल।
तो स्टार्ट डेट कब है इस फॉर्म की, आप कब से अप्लाई कर सकते हैं? तेरह मई इसकी डेट है और सत्ताईस मई तक आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी vacancy, सैलरी पैकेज बहुत अच्छा आपको देखने को मिलता है, तो एक बार आप अप्लाई ज़रूर करिएगा। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी बच्चों के लिए। एग्जामिनेशन डेट अभी क्लियर इन्होंने नहीं की है, एग्जामिनेशन डेट आपको बाद में क्लियर करा देंगे। अब जानते हैं सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या है। सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका सीबीटी होगा, सॉरी यहाँ सीबीसी लिखा है, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में आपसे English, science, math, general awareness या जीके पूछा जाएगा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात इस vacancy की है कि नेवी और एयरफोर्स के नाम से बच्चे इसलिए डर जाते हैं कि उनसे इंग्लिश में सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। आप हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में आप इसका एग्ज़ाम दे सकते हैं। बस आपको science, math, general awareness, GK तैयार करना। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, सौ नंबर का आपको ये रहेगा, लेकिन पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग आपको देखने को यहाँ मिलेगी। तो इसलिए बहुत ही ध्यान से आप इसकी प्रिपरेशन करिए, तैयारी करिए और एग्ज़ाम दीजिए। जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि इसमें हिंदी या इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप दोनों बाइलिंगुअल पेपर रहेगा, दोनों में से किसी एक भाषा में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। सेकेंड स्टेज जो मैंने आपको बताया फिजिकल, फिजिकल में आपसे क्या पूछा जाएगा, मेल एंड फीमेल दो कैटेगरी मैंने बना दी है। रनिंग 1600 मीटर दोनों ही कैटेगरी को करनी है, चाहे फिर वो मेल हो या फीमेल। मेल को छः मिनट तीस सेकेंड में पूरा करना है, वहीं फीमेल को आठ मिनट में। स्क्वाट मतलब उठक बैठक जो आपको लगानी है वो मेल कैंडिडेट्स को बीस उठक बैठक और फीमेल को पंद्रह। पुशअप मारने हैं आपको, मेल पंद्रह पुशअप लगाएंगे, फीमेल दस पुशअप। बेंट नी मतलब कि सिटअप जिसको बोलते हैं वो पंद्रह मेल और दस फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मांगी गई है। तो अगर आप इन सारे क्राइटेरियाज को फिलफुल कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट नेवी में हो जाएगा और वाइट वर्दी आपके बदन पर बहुत ही जल्द सजने वाली है। इससे रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी आपके पास आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो बेशक मुझे कमेंट कर दीजिएगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।